नमस्कार यूटीबी नूज 24 की एक और नई ख़बर में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है गाइस बहुती बड़ी ख़बर सामने निकल के आ रही है टीम इंडिया ने औस्टिल्या की टीम को धूल चटा दी है दूसरे वंडे मैच में जो की काफी कमाल का मैच रहा आपको बताएंगे पूरा हाइलाइट क्या रहा किस खिलाडी ने कितने रन बनाए सबसे बहतर खिलाडी कौन था और अस्टिल्या की ओर से इंडिया की ओर से अगर आप भी जानना चाहते हो और आप भी क्रिकेट फैन हो बनेरी हमारे साथ इस खबर में अंधे तक तो गैस जानकारी के लिए मैप को बता दू सबसे पहले टीम उस्टिल्या ने टोंस जितने के बाद गेंद्वाजी कंडे का फैसला किया मगर उनका फैसला एकदम गलस साभित हुआ क्योंकि यापी टीम इंडिया की ओर से सबसे पहले बेटिंग इंड़ाई रोईस सर्मा के साथ सिखर दवन ने आतिस बाजी पारी खिल डाली और कमाल कर दिया रोईस सर्मा यहां पे 44 गेंदों में बाली इस रम बना कर एल्बी डबलू आउट हो गे बले ही उसके बाद मगर सिखर दवन ने तो कमाली कर दिया और सिखर दवन ने 90 गेंदों में 96 रन की पारी खिल डाली वो तो चोका लक से अपना सतक पूरा करना चाते थे मगर में 80 रन की तूफानी पारी खिल डाली और इस बज़े से टीम इंडे के स्कोर हो गया था पूरे पचास तो और में छेविकेट की नुक्सान से 340 रन और इस स्कोर का पीछा करने उतरी टीम आस्टेलिया ने ज्यादा कुछ कमाल नहीं कर पार इस मैच को हार गई सबसे पहल के साथ फिंच बैटेंगे नहीं तो पहले की तरह सतक नहीं लगा पाए और 15 गेंदों में वार्नर आउट होके पविलियन लोट गए मोहमस समीर उनको पविलियन लोटा दिया उसके वाद एराउन फिंच आये तो एराउन फिंच आप 48 गेंदों में 33 रन बनाने के बाद र भारते गेंदवाजाओं के सामने और उल्ली 304 रन पर पूरे 10 बिकेट गुर चुके और 5 बाल बाकी भी रह गई थी आप याद करिए पहले टीम इंडिया की 5 बाल बाकी रह गई थी पूरे ओवर नहीं खेल पाई थी और यहाँ पे आप 5 बाल बाकी ओस्टीला की रह गई थे नगर वो तो हैट ट्रेक नहीं लग पाई उसके बाद यहाँ पे जो कुल्दी प्यादव है इन्होंने भी लगातनार दो बेकेट लिये हैं तो काफी खतरना गेंदवाज है यह दोनों और बात करते हैं कि एक ओवर से लेकर 25 तक दोनों में खंपिर करते हैं तो यहाँ पर भारते टीम ने ठालीस ओपर से लेकर पारी की अंद तक नइंटी वर न लगाए मगर तीन विकेट गवादिये और वहीं उस्टेला की टीम ने 176 रन बनाए मगर 5 विकेट गवादिये और इसी के साथ इस मुकावले को भारते टीम ने 36 रन से अपने नाम कर लिया है अब दोस्तों होना है बैंगलोर के स्टेडियम में मैच अब वो होगा काम का मैच वो होगा सबसे तगड़ा मैच वो होगा दोस्तों करो या मरो का मैच अगर भारती टीम इस मैच को जीतती है तो भाई इस सीरिज को अपने नाम कर लेगी मगर औस्टेलिया की टीम भी कम नहीं है अब देखने हैं बहुत इंट्रेस्टे होने वाला है कि कौन सा पहलवान जीतता है दोनों पहलवान बहुत टक्कर के हैं तोस्तों आप नीचे कमेट करके जवूर से बताना कि भाई कौन सी टेम आने वाले मैच को जीतने वाली है तो काईस ऐसी खबरों के साथ बने रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आकन भी दवा लिजिए क्योंकि यहाँ आपको परड़े ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो मिलती रहती है और इस वीडियो को ज्यादा से लाइक किरिए अगर आप भी किरके टीम इंडिया को जिता आना चाहते हो तो तो फिलाल इस खबर में इतने था मिलते हैं आपसे कुछ हैसी खबर के साथ तब तक की लिए अपने खैल रखियों देखते लिए यू टीवी न्यूस 24